हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में। बच्चों, जो आपकी नाइन्थ क्लास की बुक है क्षितिज भाग एक, उसका जो अध्याय है आपका छः, कौन सा अध्याय? अध्याय छः, तो उसका नाम है आपका कैदी और कोकिला। कैदी और कोकिला। तो जो कोकिला है वो बोलते हैं हम किसे? कोयल को। किसे बोलते हैं? कोयल को। और कैदी जो जेल में बंद रहते हैं उन्हें बोलते हैं कैदी। तो बच्चों, ये जो पाठ है आपका, इसके जो राइटर हैं आपके वो हैं माखनलाल चतुर्वेदी। माखनलाल चतुर्वेदी, चतुर्वेदी। तो आज हम इसके जो प्रश्न उत्तर करेंगे, और प्रश्न उत्तर शुरू करने से पहले एक ज़रूरी बात कि यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं बच्चों और पहली बार आप इस चैनल को देख रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे मेरी आगे आने वाली वीडियो का आपको समय पर नोटिफिकेशन मिले। और यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो की लाइक भी ज़रूर किया करें और शेयर भी किया करें। तो आइए शुरू करते हैं इस पाठ के प्रश्न उत्तर। कोयल की कूक सुनकर कवि की क्या प्रतिक्रिया थी? तो उत्तर है इसका, आधी रात को कोयल की कूक सुनकर कवि को यह लगा कि वह उसे कुछ कहना चाहती है। कौन? कोयल जो है वो कवि को कुछ कहना चाहती है। कोयल या तो उसे, उसे जो संबोधित किया गया है बच्चों वो कहा गया है कैदी या कवि को लगातार लड़ते रहने की प्रेरणा देना चाहती है या उसकी यातनाओं से मिलने वाले दर्द को बांटना चाहती है। उसे लगता है कि कोकिल कवि के दुखों को देखकर अपने आंसू बहा रही है और चुपचाप अंधेरे को भेद कर विद्रोह की चेतना जगा रही है। अंधेरे को भेद कर का मतलब अंधेरे को पार करके या अंधेरे को खत्म करके। उसके बाद है आपका प्रश्न दो, कवि ने कोकिल के बोलने के किन कारणों की संभावना बताई है? तो उत्तर है इसका, कवि ने कोकिल के बोलने पर निम्नलिखित कारणों की संभावना जताई है। कोयल जेल में बंद स्वतंत्रता सेनानियों को देशवासियों की दुर्दशा के बारे में बताने आई है। देशवासियों की जो दुर्दशा मतलब जो उनकी बहुत ही बुरी दशा हो रही थी, किसकी? जो कि हमारे देश की आज़ादी के लिए जो सेनानी लड़े थे और उनको अंग्रेजों ने जेल, जेल में बंद कर दिया था, उनकी दशा के बारे में यहाँ पर बताया गया है कि कोयल कह रही है उनकी बहुत ही दुर्दशा थी, यानी कि बुरी दशा थी जेल में। कोयल कैद हुए स्वतंत्रता सेनानियों को धैर्य बंधाने एवं दिलासा देने आई थी, आई है। कोयल कैद हुए स्वतंत्रता सेनानियों के दुखों पर मरहम लगाने आई है। कोयल पागल हो गई है जो आधी रात में चीख रही है। ये है इसका उत्तर। उसके बाद है प्रश्न तीन, बच्चों, आप इन प्रश्नों के जो उत्तर हैं वो आप अपने शब्दों में भी लिख सकते हैं और कोशिश कर सकते हैं लिखने की इन प्रश्नों को, इन प्रश्नों के उत्तरों को। तो किस शासन की तुलना तम के प्रभाव से की गई है और क्यों? तम का मतलब होता है बच्चों अंधकार, ये अंधकार का पर्यायवाची शब्द है तम। पराधीन मतलब दूसरों के अधीन, परा मतलब दूसरों के अधीन, यानी कि जैसे हम कहते हैं किसी के अंडर में किसी काम को करना, इस तरीके से। जैसे नौकर होते हैं तो वो मतलब स्वतंत्रता जिसकी हम छीन लें तो वो क्या होता है, अगर हम किसी की स्वतंत्रता को छीन लें और अपने ऑर्डर के अनुसार उससे काम करवाएं तो वो परतंत्र यानी पराधीन हो जाता है, उसको पराधीन से संबोधित किया जाता है। भारत में ब्रिटिश शासन की तुलना तम के प्रभाव से की गई है, मतलब अंधेरे के प्रभाव से की गई है, क्योंकि ब्रिटिश शासक बेकसूर भारतीयों पर घोर अत्याचार कर रहे थे। उन्होंने जेल में बंद स्वतंत्रता सेनानियों को तरह तरह की यातनाएं दी, उन्हें कोल्हू के बैल की तरह जोता गया। कोल्हू का बैल का मतलब होता है बच्चों, एक आपने देखा होगा गन्ने का जूस निकाला जाता है तो वो कोल्हू में निकाला जाता है, लेकिन आजकल जो कोल्हू है मतलब जो गन्ने का जूस निकाला जाता है वो आ, क्या नाम है, एक जनरेटर या मशीन के द्वारा वो बिजली से कनेक्ट कर करके फिर उसको मशीन को चलाया जाता है। लेकिन पहले क्या होता था, जो कोल्हू होता था उस कोल्हू बीच में होता था और इस तरीके से डंडा, उसमें दो बैल बंधे होते थे यहाँ पर, और वो ऐसे ऐसे चारों तो ओर घूमते थे उस कोल्हू के, और ये जो कोल्हू की मशीन है ये घूमती थी और इसमें जो है गन्ने का जूस निकलता रहता था एक तरफ से। इस तरीके से उसे बोलते हैं कोल्हू का बैल। तो कोल्हू के बैल की तरह जोता जाता था, मतलब लगातार उनसे काम करवाया जाता था। कविता के आधार पर पराधीन भारत की जेलों में दी जाने वाली यंत्रणाओं का वर्णन कीजिए। पराधीन भारत में समय के जेलों में भारतवासियों को पशुओं की भांति रखा जाता था। उन्हें इस प्रकार की यातनाएं दी जाती थी कि सुनकर ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं। इनमें से कुछ निम्नलिखित हैं। तो यहाँ पर कुछ बातें बताई गई हैं, तो आइए देखते हैं। पहली, पहला पॉइंट है, उन्हें ऊंची ऊंची दीवारों वाली जेलों में कैद करके रखा जाता था। दूसरा, उन्हें दस फुट की छोटी छोटी कोठरियों में कैद करके रखा जाता था। तीसरा, उन्हें भरपेट खाने के लिए खाना भी नहीं दिया जाता था। फोर्थ है, उनके साथ पशुओं सा व्यवहार किया जाता था। अगला, उन्हें बात बात पर सिर्फ गालियां ही दी जाती थीं। नेक्स्ट, उन्हें तड़प तड़प कर मरने के लिए छोड़ दिया जाता था। उसके बाद है आपका प्रश्न पाँच, भाव स्पष्ट कीजिए। का है मृदुल वैभव की रखवाली सी कोकिल बोलो तो। और दूसरा है हूँ मोड़ खींचता लगा पेट पर जुआ, खाली करता हूँ ब्रिटिश अकड़ का कुआ।
तो आइए इसके जो उत्तर हैं वो देखते हैं हम। का कवि के अनुसार संसार में दुख ही दुख है। यदि कहीं पर मृदुलता और सरसता बची भी है तो वह कोयल के मधुर स्वर में बची है। मृदुलता मतलब जो प्यार से बोले और रस मतलब रस, जिसकी बातों में रस टपकता हो, रस, सरसता, सरस यानी रस के साथ। अतः कोयल मृदुलता भरे भाव स्वरों की रखवाली करने वाली है। कवि कोयल के से पूछते हैं कि आखिर वह जेल में अपना मधुर स्वर गुंजाकर उसे क्या कहना चाहती है। तो खा देखेंगे अब, खा का जो भाव है इसमें ब्रिटिश शासन की असहनीय यातनाएं झेलता हुआ कवि स्वाभिमान पूर्वक कहता है कि वह अपने पेट पर कोल्हू का जुआ बांधकर चरसा चला रहा है। इससे यह आशय है कि उनसे पशुओं जैसा सख्त काम कराया जा रहा है, फिर भी वह हार नहीं मान रहे हैं, जिसके कारण ब्रिटिश सरकार की अकड़ ढीली पड़ती जा रही है। यह सब देखकर अब अंग्रेजों को समझ आ गया है कि हम इन सेनानियों पर अत्याचार करने में भी सफल नहीं हो सकते। उसके बाद है आपका बच्चों प्रश्न सिक्स, अर्धरात्रि में कोयल की चीख से कवि क्या संदेश देना अंदेशा, कवि को क्या अंदेशा है? तो अर्धरात्रि मतलब आधी रात्रि के समय। तो उत्तर है इसका, आधी रात में कोयल की चीख सुनकर कवि को यह अंदेशा होता है, अंदेशा का मतलब शक होता है कि उसने भारतीयों के अंदर उपस्थित आक्रोश एवं असंतोष की ज्वाला को देख लिया होगा। यह ज्वाला जंगल में लगने वाली आग के समान भयंकर रही है। कोयल उसी ज्वाला क्रांति की सूचना देने के लिए जेल के परिसर में के पास आई है। उसके बाद है आपका प्रश्न सात, कवि को कोयल से ईर्ष्या क्यों हो रही है? ईर्ष्या मतलब जलन क्यों हो रही है या चिड़चिड़ाहट क्यों हो रही है? उसके बाद है उत्तर, कवि को कोयल से इसलिए ईर्ष्या हो रही है क्योंकि कोयल स्वतंत्र होकर आकाश में उड़ रही है जबकि कवि जेल में बंदी है। कोयल पेड़ों की टहनियों पर बैठकर हरियाली का आनंद ले रही है जबकि कवि दस फुट की काल कोठरी में जीने के लिए विवश है। कोयल के सुरीले गीत की सभी सराहना करते हैं जबकि कवि के लिए रोना भी गुनाह हो गया है। उसके बाद है आपका प्रश्न आठ, कवि के स्मृति पटल पर कोयल के गीतों की कौन सी मधुर स्मृतियां अंकित हैं जिन्हें वह अब नष्ट करने पर तुली है? उत्तर है, कवि की स्मृति पटल पर कोयल का यूं असमय अत्यंत मधुर स्वर में गीत गाना विचित्र सा लग रहा है जिन्हें अब वह नष्ट करने पर तुली है। उत्तर, अगला उत्तर है आपका, प्रश्न है आपका नाइन, हथकड़ियों का गहना, हथकड़ियों को गहना क्यों कहा गया है? गहना मतलब जो जेवर वगैरह होते हैं वो।
उत्तर है, पंडित माखनलाल चतुर्वेदी क्रांतिकारी कवि थे। उन्होंने स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए स्वयं से प्रेरणा प्राप्त करके संघर्ष का मार्ग अपनाया था। वे जेल को अपना प्रिय आवास मानते थे तथा हथकड़ियों को गहना समझते थे। उन्हें कभी भी किसी गलत कार्य के लिए हथकड़ी नहीं पहननी पड़ी। उन्होंने स्वतंत्रता प्राप्ति के महान उद्देश्य के लिए हथकड़ियां स्वीकार की, अतः उनसे उनका गौरव और भी बढ़ा। समाज ने उन्हें उन हथकड़ियों के लिए प्रतिष्ठा प्रदान की, इसलिए उन्होंने हथकड़ियों को गहना कहा है। यानी कि जो माखनलाल चतुर्वेदी थे उन्होंने कोई ऐसा क्राइम नहीं किया था, चोरी नहीं की थी, किसी का कत्ल नहीं किया था जो उन्हें हथकड़ियाँ पड़ती। उन्हें हथकड़ियाँ इसलिए पड़ी थी बच्चों क्योंकि उन्होंने हमारे देश को स्वतंत्र कराने के लिए आज़ादी में भाग लिया था। तो उसके बाद है आपका प्रश्न दस, काली तू ए आली, इन पंक्तियों में काली शब्द की आवृत्ति से उत्पन्न चमत्कार का विवेचन कीजिए। तो उत्तर है, काली तू ए आली, इन पंक्तियों में काली शब्द की आवृत्ति बार बार हुई है। इस शब्द का अर्थ भी उसमें संदर्भानुसार है। संदर्भ के अनुसार काली शब्द के निम्नलिखित अर्थ हैं। उत्तर इसका पहला पॉइंट है, हथकड़ियां, रात, कोयल आदि का रंग काला बताने के लिए। दूसरा पॉइंट, अंग्रेजों के अन्यायपूर्ण कारनामों को बताने के लिए भी काला या काली शब्द का प्रयोग किया गया है। अगला, पराधीन भारतीयों के भविष्य को अंधकारमय बताने के लिए भी काली शब्द का प्रयोग किया गया है। अंग्रेजों के प्रति भारतीयों के मन में उठने वाले आक्रोश के संबंध में भी काली शब्द का प्रयोग किया गया है। उसके बाद है आपका प्रश्न ग्यारह, काव्य सौंदर्य स्पष्ट कीजिए, किस दावानल की ज्वालाएं हैं दिखी। तो दावानल बच्चों बोलते हैं, दावानल जो है वो पर्यायवाची शब्द में जो जंगल में आग लग जाती है उसको दावानल बोलते हैं। तो उत्तर है इसका, यहाँ पर कवि ने एक उपमा देकर अपने अंदर और बाहर की बेचैनी को चित्रित किया है। दावानल यानी जंगल की आग बड़ी भयावह होती है और बड़ी तेजी से फैलती है। तेरे गीत कहावे वहाँ रोना भी है मुझे गुनाह, देख विषमता तेरी मेरी बजा रही तिस पर रणभेरी। उत्तर है, इन पंक्तियों में कवि ने कोयल की आज़ादी और अपनी गुलामी की तुलना की है। यहाँ पर गाने और रोने के बीच की खाई को दिखाया गया है। उसके बाद है आपका प्रश्न बारह, कवि ने जेल के आसपास अन्य पक्षियों का चहकना भी सुनता होगा, लेकिन उसने कोकिला की ही बातें क्यों की हैं? उत्तर, कोयल की एक अपनी विशिष्ट पहचान होती है, यानी कि चहचहाते तो और भी पक्षी थे, लेकिन फिर भी कवि ने किसको कहा, किसको सुना? केवल कोयल की आवाज़ को। कोयल का काला रंग उसकी सुरीली आवाज़ के साथ एक अजीब से मेल को दर्शाता है। कोयल के कूकने को वसंत के आगमन के रूप में देखा जाता है और इसे प्रेम का प्रतीक भी समझा जाता है। इन्हीं विशेषताओं के कारण कवि ने कोयल को चुना होगा।
उसके बाद है आपका प्रश्न तेरह, आपके विचार से स्वतंत्रता सेनानियों और अपराधियों के साथ एक सा व्यवहार क्यों किया जाता होगा? उत्तर, अंग्रेजों के नज़रिए से देखें तो स्वतंत्रता सेनानी खतरनाक अपराधी थे क्योंकि वे अंग्रेजों के शासन के लिए खतरा बन रहे थे, इसलिए स्वतंत्रता सेनानियों और अपराधियों के साथ एक सा व्यवहार किया जाता होगा। तो बच्चों, ये थे आपके पाठ कैदी और कोकिला के प्रश्न उत्तर। आशा करती हूँ आपको अच्छे से समझ में आए होंगे और यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर भी करें।